Jammu Kashmir और हरियाणा में सितंबर के महीने में विधानसभा चुनाव होने हैं। दोनों ही राज्यों में चुनाव की तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। नए चुनावों में नए धुरंधर भी अपनी किस्मत आजमाने की तैयारी में हैं। इन्हीं में से एक हैं समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव, जो अपनी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिलाने के लिए जी तोड़ कोशिशें कर रहे हैं। राष्ट्रीय दर्जा प्राप्त करने के लिए दूसरे राज्यों में अपना विस्तार करने के लिए समाजवादी पार्टी जम्मू कश्मीर की सात सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी में है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने चुनावी तैयारियों के लिए जियालाल वर्मा को जम्मू कश्मीर का प्रदेश अध्यक्ष बनाया है। वर्मा ने प्रत्याशी के नामों की सूची भी अखिलेश यादव को सौंप दी है। आज इस सूची का ऐलान हो सकता है। गौर करने वाली बात यह है कि जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी बिना कांग्रेस के गठबंधन से उतर रही है। सपा ने लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ काफी अच्छा प्रदर्शन किया था, लेकिन कश्मीर के कांग्रेस गठबंधन में सपा को जगह नहीं मिल पाई है। जम्मू कश्मीर की सात सीटों पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी कर रही है। ये सीटें मुस्लिम बहुल हैं। पुलवामा, राजपुरा, कुलगाम, सोपोर, अनंतनाग और किश्तवाड़ वो सीटें हैं। कांग्रेस जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ रही है। ऐसे में समाजवादी पार्टी को जम्मू कश्मीर में गठबंधन में कोई सीट मिले इसकी उम्मीद कम है। इसके बावजूद अखिलेश यादव ने कश्मीर में किस्मत आजमाने की पूरी तैयारी कर ली है। ऐसा नहीं सपा कश्मीर में पहली बार चुनाव लड़ रही है। सपा यहां पहले भी अपने उम्मीदवार उतार चुकी है। पूर्व विधायक और सांसद शेख अब्दुल रहमान सपा के प्रदेश अध्यक्ष थे। समाजवादी पार्टी ने इंडिया ब्लॉक का हिस्सा रहते हुए दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में सैंतीस सीटों पर जीत हासिल की थी। लोकसभा में सैंतीस सांसदों के साथ समाजवादी पार्टी देश की तीसरी बड़ी पार्टी बन गई है। लोकसभा चुनाव के बाद सपा राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव कॉन्फिडेंस में नजर आ रहे हैं और पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिलाने में लग गए हैं, जिसके लिए महाराष्ट्र, हरियाणा और जम्मू कश्मीर में गठबंधन से सीटों की मांग कर रहे हैं। लेकिन कांग्रेस के साथ इन प्रदेशों में उनकी बात बनती नहीं नजर आ रही। अब ऐसे में समाजवादी पार्टी का प्लान कितना हिट होगा ये तो चुनाव परिणाम ही बताएंगे। पिछले महाराष्ट्र चुनाव की बात करें तो सपा के खाते में दो सीटें आई थीं। वहीं लोकसभा चुनाव में सपा कांग्रेस को समर्थन दिया था। ऐसे में कहीं ना कहीं सपा अभी कांग्रेस के भी दिख रही है, लेकिन अभी तक सपा के लिए कांग्रेस की ओर से कोई सकारात्मक जवाब नहीं आया है।